है स्वागत है आप सबका मैं विवेक बिंद्रा मोडिवेशनल स्पीकर लीडर्शिप कंसल्टेंट बिजनेस कोच करजे से मुक्ति के आठ अच्चूक उपाए हमारे देश के व्यापारी ड्यू टू लाक उफ कैलकूलेशन एंड लाक उफ फिनैंशल प्लानिंग करजे में चले जाते हैं अकाउंट्स और फिनैंस एक चीज नहीं है अकाउंट्स तो आपका परची बनाना बिल बनाना लेकिन फिनैंशल प्लानिंग हर आदमी को इंडिविज्वल बिजनस को बहुत ज़रूरी है आठ लाक करोड रुपे का करजा आज बैंकों को वापस नहीं मिल पाया अपने आप ही हाइपरटेंशन, इंग्जाइटी, बीपी, स्ट्रेस, डिप्रेशन तरह तरह की बिमारिया एड उने लग जाती है करजे में दबेवे आदमी की barrier-free thinking खतम हो जाती है देश के 30% से ज़्यादा लोगों की 30% extra बिमारिया इसी करजे के कारण आ रही है To become happy, you don't need peace of finance, you need financial peace Hey come on, you need financial पैसा, आपको खुश नहीं करेगा Financial peace आपको शान्ती देगा आठ करांती कारी उपाए हैं, पूरा वीडियो देखेगा आज आपके credit card को या तो जला दो, या जमा दो, या तोड़ दो, खतम कर दो आज कुछ शान्दा रुपाए दूँगा पहला point है, list your debt by interest rate आप ascending या descending order में, जितनी भी तरह के आपके करदे हैं चाहे वो personal loan का है, home loan का है, insecure loan का है, car loan का है, education loan सबको interest rate के हिसाब से sequence में लिख लें जिसका interest सबसे जादा है, उसको सबसे पहले खतम करें सब में बराबर बराबर EMI नहीं देने का ध्यान दीजिए, आप लोग यहीं गलती करते हैं सबकी EMI चल रही है, सबकी EMI जा रही है, ना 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 बाकियों को minimum payment पे रखिए, जिनका interest rate ज़्यादा है ना उन पे हमला बोल दीजिए, अटैक करिए, उसको जड़ से उखाड़के तुरंद खतम कर दीजिए जरा देखते हैं किसका interest rate कैसा है home loan सबसे कम interest पे मिल रहा है, 8.3% per annum, car loan 9% पे मिल जाता है, education loan 10% पे, personal loan अमूवन 12% के आसपास, unsecured loan में लगभग 20% का rate of interest है और credit card तो बना ही आपको बरबाद करने के लिए है, average 32% या उससे ज़्यादा interest रिताता है credit card का simple मुद्दा है, सबसे महेंगे वाले को सबसे पहले खतम करो, बाकियों का minimum payment के साथ उनको maintain कर लो दूसरा point, शाहिद ही किसी को इसकी ठीक से जानकारी हो, pay incremental gain exponential, कमाल की बात है sequence आपने लिख लिए आना, अब करना कैसे है समझ ये ध्यान से तो सबसे महेंगा है, उस पे बढ़ा बढ़ा के EMI pay करना शुरू कर दी है शुरुआत से ही और जो gain होगा same proportion में नहीं, exponential gain होता है, जरा एक table को समझते हैं हम लेंगे तीन scenarios का table, scenario 1, 2 और 3, इन तीनों का मैं calculation आपको quickly समझाता हूँ अगर आपका monthly EMI 5000 रुपया है, और 41 महीने का payment plan है इसमें आपका total पैसा 41 महीना multiplied by 5000 रुपया, दो लाख 5000 रुपया लग जाएगा scenario 2 में अगर आप इस payment को double कर देते हैं, यानि कि 5 की जगए 10,000 रुपय महीना पे करना शुरू कर देते हैं अब आपको 41 महीने, अगर 5 से 10 किया, तो 41 का half होना चीए था, नहीं हुआ, वो 13 ही महीने रह गया यानि कि payment अगर आपने 2 गुना किया, benefit आपको 3 गुना मिला है दूसरी तरफ एक और ले लेते हैं, 5 के जगए 10 तो आपने ले लिया, लेकिन अगर आपने सीधा 20,000 रुपया महीना पे करना शुरू कर दिया यानि कि payment आपने 4 गुना किया, लेकिन reduction in time taken आपको 7 गुना मिल जाएगा यानि कि अब आपका पूरा payment छे महीने में ही खतम हो जाएगा सरवसी बात है, double payment किया, 3 गुना फाइदा, और अगर 4 times payment किया, 7 गुना फाइदा तो जितना हो सके, jump कर करके, incremental payment करिए, exponential फाइदा उठाइए तीसरा point है, sell unnecessary items for at least 2 to 4 EMIs Warren Buffet कहते है, if you buy things that you don't need, you will have to sell things that you need पर, अमूमन फिर भी, आप देखिए, घर में बहुत सारा ऐसा समान आपके पड़ा हुआ है जहां के देखिए का ध्यान से, अब भी के अब वीडियो के बाद, simple criteria, अगर कोई चीज एक साल से ज़्यादा आपने इस्तेमाल नहीं करी, chances है, वो useless है और आपके लिए एक depreciating asset बना हुआ है, थोड़ा अपने घर में जहां के देखिए, मैं कुछ examples देता हूँ आपको काफी सारा unnecessary furniture या old mobile phones हो सकते हैं, electronic appliances जैसे TV, microwave, heater, कई bags भी हो सकते हैं, खूब सूरत लेकिन अब आब इस्तिमाल नहीं करते हैं, थोड़े पुराने हो गए, कुछ computer, laptop हो सकते हैं, washing machine, camera, cycle, books, musical instruments, sports equipment, apparels अब थोड़ी time लगता है, OLX पे बेच दे, quicker पे बेच दे, दुनिया भर की आड आ रही हैं, कम से कम 4-5 EMI आप ऐसे ही निकाल लेंगे, उन चीलों को बेच के, जो कचरे की तरे depreciating asset बनके आपके घर में पड़ी हुई है मेरा चौथा पॉइंट है, temporary downsizing, बुद्धिमान आदमी appreciating asset खरीता है, और कम बुद्धी का व्यक्ति, या तो depreciating asset खरीदेगा, या liability खरीदेगा, या unnecessary objects खरीदेगा downsize yourself temporarily, at least कुछ ऐसे चीजों को फटा-फट evaluate करिये, कुछ 3-4 चीज़े क्विकली बताता हूँ पहला अपने gratification expenses को evaluate करिये, dine-out expenses को evaluate करिये, entertainment expenses को evaluate करिये, unnecessary monthly subscription services, depreciating asset या non-value adding objects ये कहीं सारे चीज़े हैं, जिनको अगर थोड़े दिन के लिए आप control करें, कुछ extra 30% की saving की जा सकती है, आपकी monthly planning में, जो naturally आपकी EMI को contribute करती है पांचवा point है, pay loans with the second income कहीं बार husband wife घर में दोनों काम कर रहे होते हैं, तो एक की salary से घर चलना चाहिए और saving होना चाहिए, दूसरे की salary केवल loans pay off करने में पूरी तरह dedicate हो जानी चाहिए जब आपको पता है कि वो salary available ही नहीं है, आप loans को ज़्यादा अच्छा manage कर पाएंगे, और दूसरा उपाए हो सकता है केवल एक earning member और घर में wife ना काम करती हो, उस case के अंदर अपने लिए additional income की planning आप कर सकते हैं, कहीं बार additional income सुनने में अटपटा या मुश्किल लगता है, ऐसा नहीं है, मैं आपको कुछ ideas देता हूँ, आप freelance photography कर सकते हैं, content writing कर सकते हैं, teaching कर सकते हैं, LIC agent बन सकते हैं, multi-level marketing executive leader बन सकते हैं, data entry, telecalling या industry specific consulting, कहीं लोग अधा hobby catering भी करते हैं, जैसे homemade cookies या cake, you can also become a tour guide for weekends, friends, Ola या Uber, driving भी आप part time कर सकते हैं, office कतम होने के बाद, drive करते हैं, Ola, Uber, ये भी extra 15-20,000 पर महीने का आपको काम दे सकता है, या कुछ लोग social media पे paid tweeting etc कर सकते हैं, छोटी-छोटी चीज़ें हैं, जो की जा सकते हैं, आप अपने passion को ढूंडिये, जो profession के साथ-साथ build करके, extra income, जो की you can straight away throw it to your EMIs, मेरा चटा पॉइंट है, have an emergency savings fund, देखिए, loan लेना ही ना पड़े, इसके लिए, कुछ ना कुछ emergency saving corpus अपने लिए बना के रखिए, जिसको liquid debt fund में आप डाल सकते हैं, जिसको निकालना बड़ा असान है, कभी भी निकाला जा सकता है, 24-48 घंटे के notice पे तुरंट निकाला जा सकता है, equity में भी आप invest कर सकते हैं, किसी भी समय पैसा बाहर निकल जाता है, 6-8 या 9% का भी debt के अंदर बहुत सारे ऐसे funds हैं, जिसमें return मिल जाता है, liquid fund में छोटा amount side में रखिए, जब जरूरत पड़े, तुरंट ले लें, loan लेने की कहीं बार जरूर blessing, have a data driven approach to your spending, keep your intelligence above emotion, one more time, come on, keep your intelligence above emotion, अगर आप budget बना लेते हैं, आपकी emotional spending को ये तुरंट control कर लेगा, budget का मतलब है, आपकी plan करने की शमता बड़ा सरल उपाए, पिछले 3-4 महीने के spends को देखें, plan करें और एक excel sheet बना लें, जिसमें allocate कर दें, मैं इस चीज के लिए, और इस चीज के लिए, और इस चीज के लिए कितना खर्चा करने वाला हूँ, those who don't manage their money will always work for those who do, simple, जो अपने पैसे का ख्याल रखना नहीं जानते, वो हमेशा उनके लिए नौकरी करते हैं, जो पैसे का ख्याल रखना जानता है, budget आपको मदद करेगा data driven spending के लिए, emotional spending को तुरंद control कर देता है, simple सा एक framework दे रहता हूँ, यहाँ category लिख ले, इधर budgeted amount लिख ले, इधर spend amount लिख ले, या remaining amount लिख ले, category में आप लिख सकते हैं, electric bills, groceries, investment, rent, water bill, mortgage, food, credit card, loan, utility, cable, entertainment, etc, उसके सामने लिख ले, कितना budgeted amount है, इसके लिए मैं इतना खर्च करूँ, इसके लिए इतना और उसके बाद सामने लिख ले, spend किया कितना, उतना किया या जादा किया, और बाद में आपके सामने remaining आ जाएगा, positive है कि negative है, इससे आप data driven spend करेंगे, आपकी life control में रहेगी, throw any excess cash on your debt, कुछ भी पैसा extra मिलता है न आपको, example के लिए कभी आपको tax refund मिलता है, कभी कोई windfall gain, उसको अपने घूमने फिरने में ना लगाए, इदर उदर object खरीदने में, कभी घर के लिए वास खरीद लिया, कभी टेबल खरीद ली, कभी कुछ extra कुछ नहीं, तुरंत हर extra पैसे को सीधा debt पे फिंक के मारो, और तुरंत उधार खतम करते जाओ, करदा लेने में जल् रखना, तुरंत समाप्त कर दो, करद मुक्त भारत को बनाने के लिए, हमारे व्यापारियों को आगे बढ़ाने के लिए, ये 8 simple planning के points थे, इनको उतारना जीवन में असान है, आप इनको कहीं बार जाने अन जाने में पहचानते हैं, लेकिन apply नहीं करते हैं, इसको मैं एक framework म आपको आज वीडियो के मादियम से दिया है, बहुत सारे व्यापारी करदे के current परिशान है, उनको वीडियो भेजिए, उनको कहीं ideas आजाएंगे, मैं दुवारा बता रहा हूँ, वीडियो भेजिए, कहीं ideas आजाएंगे, करदा जब सर पे चड़ा होता है ना तो दिमा कम क मेरे नए subscribers और viewers को मैं बता दू, अपने leadership funnel में, debt restructuring, debt management, cash की profitability, liquidity कैसे बढ़ाएं, सधारन हिंदी भाषा के अंदर, मैं इन top business formulas को global universities से लाके leadership funnel में आपको देता हूँ, नए नए batches लगातार आते जा रहे हैं, बनते जा रहे हैं, आप जैसे कई व्यापारी आ रहे हैं, और in programs का बहुत लाब उठा रहे हैं, आप भी तुरंट इस number पर फोन करिए, पता लगाए कि कैसे मैं आपकी मदद कर सकता हूँ, और कौन सा venue आपके घर के नजदीक है, व्यापार को बढ़ा करना, सफल बनाना उतना मुश्किल है नहीं, जितना लगता है, मेरे साथ आईए, म तुरंट वीडियो उसको दीजे कहीं आईडियाज आएंगे, सब्सक्राइब आपने कर लिया होगा, फिर याद दिला रहा हूँ, बेल आईकॉन को हिट करें, अगर वीडियो से आपके फाइदा हो रहा है, लाइक देते जाएए, और नीचे आज मेरा कॉमेंट में नया प पढ़ेंगे, जिसका अंसर अच्छा लगा, उसको लाइक देंगे, और जो टॉप अंसर्ड हैं, जादा लाइक मिलेंगे, वो अंसर्ड लूपर आते जाएंगे, तो जहाँ जरूर दीजेगा क्रेडिट कार्ड के फाइदे जादा हैं, या नुकसान जादा हैं, इस प्रक के वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत भेले बाद.